सोशलिस्ट पार्टी के बाद अब हम आते हैं अगले दल पर, और वह है स्वतंत्र पार्टी। अपने समय की एक ये भी प्रभावशाली पार्टी थी, इसका ज़ोर था कुछ क्षेत्रों में। कांग्रेस के नागपुर अधिवेशन में, जैसा कि कांग्रेस हर वर्ष अपना अधिवेशन करती थी, वार्षिक अधिवेशन, वैसे नागपुर में जो अधिवेशन हुआ उसमें ज़मीन की हदबंदी अर्थात ज़मीन की सीमांकन, खाद्यान्न के व्यापार संबंधी बातें और सरकारी अधिकरण, अधिग्रहण और उसके बाद आबकारी और सहकारी खेती का प्रस्ताव पास हुआ। इसके बाद सन उन्नीस सौ उनसठ के अगस्त में स्वतंत्र पार्टी अस्तित्व में आती है। इन सब मुद्दों के मद्देनज़र इस पार्टी का नेतृत्व सी राजगोपालाचारी, जिसका मैंने पूर्व में जिक्र किया, जो भारत के अंतिम गवर्नर जनरल थे, के मुंशी, पूरा नाम Kanhaiya Lal Maniklal Munshi, professor N G Ranga और मीनू मसानी, जो एक बड़े प्रसिद्ध विचारक थे, ऐसे पुराने कांग्रेसी इसमें शामिल थे। अर्थात ये भी कांग्रेस के ही लोगों का एक घटक था बाद में। ये पार्टी आर्थिक मामलों पर अपनी खास किस्म की पक्षधरता रखती थी और इसीलिए दूसरों से अलग थी आर्थिक मामलों में। स्वतंत्र पार्टी और आर्थिक मामले, इनका बड़ा निकट का संबंध था और एक दूसरे नज़रिए से देश की आर्थिक समस्याओं को देखती थी। ये चाहती थी, पहली बात, कि सरकार अर्थव्यवस्था में कम से कम हस्तक्षेप करे, सरकार का न्यूनतम हस्तक्षेप मांगती थी वो, क्योंकि इसका मानना था कि जो समृद्धि है वो सिर्फ व्यक्तिगत स्वतंत्रता के बल पर ही आ सकती है और इसलिए सरकारी दखलंदाजी, सरकारी हस्तक्षेप नहीं होना चाहिए। दूसरा, स्वतंत्र पार्टी अर्थव्यवस्था में विकास के नजरिए से किए जा रहे राजकीय हस्तक्षेप जैसे केंद्रीकृत योजना, केंद्रीकृत नियोजन, राष्ट्रीयकरण और अर्थव्यवस्था के भीतर जो सार्वजनिक क्षेत्र की मौजूदगी हो रही थी उस पर आपत्ति जताई थी, उसकी आलोचना की थी। सार्वजनिक क्षेत्र अर्थात सरकारी हस्तक्षेप उसमें होगा ही। और नियोजन और आर्थिक पंचवर्षीय योजनाओं की योजनाएँ, ये सब भी उसकी नज़र में सरकार के दखल के उदाहरण थे जिसके वो सख्त खिलाफ थी। तीसरा, इस पार्टी ने आर्थिक रूप से कमज़ोर वर्गों के हित में ध्यान में रखकर किए जा रहे काम पर विशेष ध्यान दिया। कमज़ोर वर्गों के हितों को ध्यान में रखना इसका विशेष ज़ोर था। चौथा, कराधान के खिलाफ थी। पांचवा, निजी क्षेत्र को खुली छूट देने की तरफदारी की, अर्थात पूंजीवादी व्यवस्था पर इसका काफ़ी विश्वास था। निजी क्षेत्र या प्राइवेट सेक्टर जिसको हम कहते हैं, उसका पुरजोर इसने समर्थन किया। और एक और कम्युनिस्ट विचारधारा थी, जो लोग पूर्व रूपेण सरकारी हस्तक्षेप चाहते थे आर्थिक योजनाओं में। तो इस प्रकार ये दल जो है, स्वतंत्र दल, कम्युनिस्टों के बिल्कुल 36 के आंकड़े की तरह था और निजी हाथों में पूरे आर्थिक व्यवस्था को सौंप देने के पक्ष में था। अगला, गुट निरपेक्षता की नीति और सोवियत संघ से दोस्ताना रिश्ते कायम करने को गलत मानती थी। इसका कहना था कि सोवियत संघ से रिश्ते बनाए रखना उचित नहीं है, क्योंकि सोवियत संघ कम्युनिस्ट व्यवस्था का पक्षधर था और कम्युनिस्ट व्यवस्था का सिंबल था। तो स्वतंत्र पार्टी तो वैसे भी उसके खिलाफ थी। इसके अलावा गुट निरपेक्षता के भी खिलाफ थी, जिसके तहत भारत ने अपनी विदेश नीति में यह तय किया था कि हम किसी भी गुट में शीतकालीन समय में जो दो गुट बने थे, दो ध्रुव बने थे, उनमें किसी में शामिल नहीं होंगे, इसके भी खिलाफ थी। कुल मिलाकर इसका जो इस मामले में जो नज़रिया था वह अमेरिका की तरफ़ कुछ ज़्यादा ही था। इसने संयुक्त राज्य अमेरिका से नज़दीकी संबंध बनाने की वकालत भी की। ये इसका अगला बिंदु। इसका अगला विचार, क्षेत्रीय पार्टियों और क्षेत्रीय हितों के साथ मेल करने के कारण, मेल करने की ये पक्षधर थी और इसी का परिणाम यह हुआ कि स्वतंत्र पार्टी देश के विभिन्न हिस्सों में ताकतवर हुई। जैसा मैंने प्रारंभ में ही बताया स्वतंत्र पार्टी के बारे में कि इसका वजूद उस समय महसूस किया जाने लगा था और इसका एक कारण भी था कि बड़े-बड़े नाम इसमें शामिल थे, खासकर सी राजगोपालाचारी, मीनू मसानी, ये बहुत बड़े नाम थे। इन लोगों के कारण और इनकी नीतियों के कारण जिसके तहत उन्होंने क्षेत्रीय दलों के साथ सहयोग करने की भावना को बढ़ाया, उसको संबल दिया, इसलिए संस्था, ये पार्टी, ये दल ताकतवर हुई। अगला बिंदु, उद्योगपति और व्यवसायी वर्ग।
इन, इनका इस दल को बहुत समर्थन मिला। कारण बहुत स्पष्ट है। उद्योगपति और व्यवसायी ये सरकार का हस्तक्षेप कतई बर्दाश्त नहीं करते। सरकार की दखलंदाजी के खिलाफ रहते हैं। स्वतंत्र पार्टी जहाँ इस दखलंदाजी के खिलाफ थी तो निश्चित रूप से व्यवसायी और उद्योगपति इनके साथ रहेंगे, इनके पक्ष में रहेंगे और इनके, इनका मजबूत वोट बैंक बन के उभरेंगे। आखिर व्यापारी वर्ग राष्ट्रीयकरण और लाइसेंस नीति के तो खिलाफ रहेगा ही। तो निश्चित रूप से लाइसेंस नीति और राष्ट्रीयकरण की नीति के खिलाफ होने के कारण स्वतंत्र पार्टी को स्वयमेव पूंजीवादियों का, अर्थात व्यापारियों का, उद्योगपतियों का बड़ा समर्थन मिला। अगला, सामाजिक आधार बड़ा संकुचित, लेकिन क्यों? क्योंकि पूंजीपतियों के दल के रूप में इसे एक तरीके से देखा जाने लगा। ऐसे दल के रूप में देखा जाने लगा जो धनाढ्य वर्ग का था। ऐसे दल के रूप में जो अमीरों की पैरवी करता था और इसलिए इसका जो आधार था वो सीमित था। लेकिन जितना भी था उसको बहुत बड़ी आर्थिक ताकत मिली हुई थी। संकुचित होने के बावजूद भी बहुत ताकतवर थी, क्योंकि आर्थिक संबल था इसके सामने उद्योगपतियों और व्यापारियों के साथ। समाज का दूसरा वर्ग जो ज़्यादा बड़ा था, निश्चित रूप से स्वतंत्र पार्टी की नीतियों के खिलाफ था और इसी वजह से पार्टी अपना जो मजबूत संगठन नहीं बना पाई और यही इसके पतन का कारण बनता है। इसने एक ऐसी नीति का, ऐसी नीति नहीं अपनाई जिसमें वो मजदूरों को, समाज के कमज़ोर तबके के लोगों को लेके चल सके। इसका स्पष्ट झुकाव पूंजीवादियों की तरफ था और इसीलिए संगठनात्मक नेटवर्क ना होने के कारण स्वतंत्र पार्टी समाप्त होती है। निष्कर्ष क्या? सन बावन सड़सठ के जो पंद्रह साल हैं, इसमें भारत की राजनीति में कांग्रेस का वर्चस्व तो जरूर था और वर्चस्व ही कहेंगे इसे, पूरी तरह उसका दबदबा था, लेकिन इसकी एक खास बात थी इस काल की कि विरोधी दलों के नेताओं के बीच या कांग्रेस और विरोधी दलों के नेताओं के बीच गहरे मतभेद होने के बावजूद सद्भावना थी। कारण क्या था? दो कारण हम देख सकते हैं। पहला, नई-नई राजनीति देश में शुरू हुई थी स्वतंत्रता के बाद, और दूसरा कारण कि जो भी विरोधी दल थे उसमें अधिकतर तो कांग्रेसी ही थे। तो पुरानी जो सौहार्दता थी, पुरानी जो मित्रता थी, उसकी भूमिका का परिणाम था कि विरोधी दल और कांग्रेस के संबंध हमेशा मधुर रहे, सद्भावना के रहे और बड़ा सौहार्द का वातावरण बना रहा।
लोकसभा में बहस होती थी, मैंने पहले भी बताया, विरोधी दल के लोगों ने बड़े अच्छे अच्छे भाषण दिए हैं और उनके भाषण शायद ज़्यादा अच्छे थे, क्योंकि वे विरोध के भाषण थे, विरोध की आवाज़ थी। और विरोध की आवाज़ मतलब समाज के ज़्यादा बड़े तबके की आवाज़ वो रखते थे, तर्कों के साथ। इसीलिए वाद विवाद का स्तर भी बहुत ऊँचा होता था। पूरी खोजबीन के साथ, तथ्यों के साथ विरोधी दल के यद्यपि नेताओं की संख्या कम थी, पर जो थी वे लोग प्रखर वक्ता के रूप में सामने आए और वाद विवाद का स्तर बड़ा ऊँचा रखा। इसी कारण पहले चुनाव के बाद नेहरू के नेतृत्व में बने केंद्रीय मंत्रिमंडल में विपक्ष के नेताओं को स्थान मिला। पहले चुनाव के बाद ही पंडित जवाहरलाल नेहरू, कांग्रेस के नेता, प्रधानमंत्री, विपक्ष को की ताकत को समझते हुए विपक्ष के अनुभवों का फायदा लेने के लिए उन्होंने मंत्रिमंडल में श्यामा प्रसाद मुखर्जी और भीमराव अंबेडकर को शामिल किया, जो लोग उनके प्रखर विरोधी थे वैचारिक रूप से। लेकिन नेहरू ने उनका सम्मान करते हुए, उनके विचारों का सम्मान करते हुए उन्हें अपने केंद्रीय मंत्रिमंडल में शामिल किया। यह सौहार्दता का बहुत अच्छा उदाहरण है। तीसरा कारण जो था सौहार्दता का कि पंडित नेहरू स्वयं समाजवादी विचारधारा के थे, तो समाजवादी विचारधारा के होने के नाते कम्युनिस्ट पार्टी और कुछ अन्य जो दल थे जो इस तरह की विचारधारा रखते थे, उनके साथ उनकी मित्रता होना स्वाभाविक था, उनका विशेष लगाव था। इसीलिए जयप्रकाश नारायण, उनको भी उन्होंने सरकार में शामिल होने का निमंत्रण दिया, लेकिन वे शामिल नहीं हुए, वो बात दूसरी। पर जेपी जैसे प्रखर विरोधी को भी अपनी सरकार में शामिल करने के पीछे तथ्य यह है कि दोनों समाजवादी विचारधारा के थे। अगला जो बिंदु निष्कर्ष में है वो ये है कि जैसे जैसे काल गुजरता गया वैसे वैसे कांग्रेस की नीतियाँ स्पष्ट होती गईं। जैसे जैसे कांग्रेस की नीतियाँ स्पष्ट होती जाती हैं, विरोधी दलों की आवाज़ और मुखर होने लगती है। दूसरा, विरोधी दल भी जो शुरू में कांग्रेस के प्रति बड़ी सद्भावना का रुख रखते थे, जिसके जिसके कारणों पर मैंने पहले प्रकाश डाल दिया है, अब वो बंधुत्वता की भावना कम हो गई, अब कड़ुआहट ज़्यादा आने लगी। और उसका कारण था प्रतिस्पर्धा। बढ़ती हुई प्रतिस्पर्धा, राजनीतिक प्रतिस्पर्धा ने विरोधी दलों की आवाज़ को तीव्र किया, मुखर किया और बुलंद किया।
तो जैसे जैसे सत्ता की प्रतियोगिता बढ़ती गई, वैसे वैसे विरोधी दल बनाम कांग्रेस या सत्ता दल के बीच की कड़ुआहट में भी बढ़ती गई और दरार आने लगी। विभिन्न दल और नेताओं के बीच में सद्भाव भी कम होता गया। आज के समय में यदि हम देखें तो राजनीति जो है वो कई बार व्यक्तिगत आरोपों और प्रत्यारोपों के बीच ही सीमित हो गई है। अब एक दूसरे पर आक्षेप, आरोप और प्रत्यारोप, यही राजनीति हो गई है। और सोशल मीडिया ने इस तरह की राजनीति को और बढ़ावा दिया है, जो बड़ा आ, आ, बड़ा बड़ी चिंता की बात है। परिणाम स्वरूप राजनीतिक वाद विवाद भी अब आ, अपने स्तर को वो खो बैठे हैं जो पूर्व में थे। वास्तविक मुद्दे और समस्याओं से हटकर अब व्यक्तिगत आरोपों, लांछनों पर राजनीति की जाने लगी है और ये बड़ा दुखदाई अनुभव है। यदि हम व्यक्तिगत आरोप प्रत्यारोप पर चलते हैं तो सामाजिक मुद्दों से हम दूर हो जाते हैं, वास्तविक मुद्दों से दूर हो जाते हैं। देश की समस्याओं पर चर्चा न करके हम व्यक्तिगत आरोप लगाकर दूसरे को नीचा दिखाने की कोशिश करते हैं और यही दौर काफ़ी लंबे समय से चल रहा है और जो जिसकी तीव्रता बढ़ती ही जा रही है। ये जो प्रतिस्पर्धा की राजनीति थी वो स्वतंत्रता के तुरंत बाद ही उसका असर दिखने लगा था और इसी कारण से समाजवादियों की जो मैंने बात की, मजबूरन 1948 में अलग होकर ये सोशलिस्ट पार्टी बनाते हैं। सोशलिस्ट पार्टी चुनाव में कुछ खास कामयाबी हासिल नहीं करती, पार्टी के समर्थकों को भी बड़ी निराशा होती है और अधिकतर राज्यों में इसे बड़ी छुटपुट सफलता मिलती है। इस पार्टियों की स्थितियों को जानने के बाद अब हम थोड़ा उस काल के नेताओं के बारे में जानें। कुछ ऐसे नेता जो बड़े प्रभावशाली थे और जिन्होंने आरंभिक काल में लोकतांत्रिक व्यवस्था को, लोकतंत्र को मजबूत बनाने में अपने तरीके से योगदान दिया। तो श्रृंखला में पहला नाम है श्री आचार्य नरेंद्र देव। 1889 ईयर ऑफ बर्थ, वही वर्ष जब पंडित जवाहरलाल नेहरू का जन्म हुआ था, और मृत्यु 1956, वह वर्ष जब भारत में भाषाई आधार पर राज्यों का पुनर्गठन हुआ था।
स्वयं आचार्य नरेंद्र देव एक स्वतंत्रता सेनानी थे, कांग्रेस से सोशलिस्ट पार्टी के संस्थापक सदस्यों में थे और आज़ादी के दौरान कई बार जेल गए। किसान आंदोलन में सक्रिय रहे। बौद्ध धर्म के प्रति इनका बहुत झुकाव था और उसके प्रखर विद्वान थे। साथ ही आज़ादी के बाद पहले सोशलिस्ट पार्टी का और उसके बाद प्रजा सोशलिस्ट पार्टी का इन्होंने नेतृत्व किया। सोशलिस्ट पार्टी और फिर बाद में प्रजा सोशलिस्ट पार्टी। दूसरे नेता डॉक्टर श्यामा प्रसाद मुखर्जी, जिनका संबंध जनसंघ से है। जन्म 1901 और बहुत ही छोटी उम्र में बावन वर्ष की आयु में इनका देहांत हो गया। हिंदू महासभा के प्रखर नेता थे, भारतीय जनसंघ के संस्थापक के रूप में जाने जाते हैं और स्वतंत्रता के बाद नेहरू के मंत्रिमंडल में, प्रथम मंत्रिमंडल में मंत्री थे। जहाँ तक पाकिस्तान की बात है, इसके संबंधों को लेकर मतभेद नेहरू से बढ़ता जाता है और 1950 में वे अंतरिम सरकार से इस्तीफा दे देते हैं। उस समय याद होगा आपको 26 जनवरी उन्नीस के पहले संविधान लागू होने के पहले जो सरकार थी वह अंतरिम सरकार थी, एडहॉक स्तर पे काम कर रही थी। उसमें जो मंत्रिमंडल था, श्यामा प्रसाद मुखर्जी उसके सदस्य थे, लेकिन पाकिस्तान के साथ के संबंधों को लेकर समस्या बढ़ती है और वो इस्तीफा दे देते हैं। लोकसभा के सदस्य बने, कश्मीर को स्वायत्तता देने के खिलाफ थे, जो धारा 370 के तहत उनको दी गई थी, जिसे दो वर्ष पूर्व, तीन वर्ष पूर्व समाप्त कर दिया गया। धारा 370 को हटाकर वो भारतीय जनता पार्टी के द्वारा किया गया और भारतीय जनता पार्टी ने स्वायत्तता समाप्त करने का जो निर्णय लिया, उसके पीछे श्यामा प्रसाद मुखर्जी जैसे संस्थापक सदस्यों के विचार थे। तो कश्मीर की स्वायत्तता के सख्त खिलाफ, कश्मीर नीति पर जनसंघ के आ, लिए उन्होंने काफ़ी प्रयास किया, बदलाव लाने में सरकार की नीतियों में कई प्रदर्शन वगैरह भी किए और इसी एक प्रदर्शन के दौरान वे गिरफ्तार किए गए और दुर्भाग्य से उनकी गिरफ्तारी में ही, हिरासत में ही मौत हो गई। तो इस प्रकार वे अकाल मृत्यु का शिकार हुए और जनसंघ के संस्थापक के रूप में इनको बहुत अहम स्थान है, जो बाद में भारतीय जनता पार्टी के रूप में आज हम देखते हैं। पंडित दीनदयाल उपाध्याय तीसरे प्रखर नेता 1916 से 1968 तक का इनका काल है। अर्थात प्रथम विश्व युद्ध के दौरान इनका जन्म हुआ और उन्नीस सौ अड़सठ में जब इंदिरा गांधी सत्ता में आती हैं, उसी समय इनकी मृत्यु हुई।
1942 में राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ के ये कार्यकर्ता बनते हैं, पूर्णकालीन कार्यकर्ता, अर्थात पूरी तरह अपने को समर्पित कर देते हैं। और श्यामा प्रसाद मुखर्जी की तरह ये भी भारतीय जनसंघ के संस्थापक सदस्यों में गिने जाते हैं। दीनदयाल उपाध्याय जी भारतीय जनसंघ में पहले महासचिव थे, फिर अध्यक्ष बने और इनकी जो विचारधारा थी उसे संक्षिप्त में कहा जाता है समग्र मानवतावाद सिद्धांत। इस पे विस्तार से ना जाके बस इनकी विचारधारा के शीर्षक को आप याद रखें, और वह है समग्र मानवतावाद सिद्धांत, जिसके वे प्रखर प्रणेता थे। अगले नेता सी राजगोपालाचारी, जिनका जिक्र मैं बारंबार कर चुका हूं, 1878 से 1972 लगभग चौरानवे वर्ष की आयु में स्वर्गवास हुआ। कांग्रेस के बहुत पुराने वरिष्ठ नेता और साहित्यकार, राजनीति के अलावा लेखन में भी इन्हें पारंगत हासिल था और महात्मा गांधी के बड़े करीबियों में माने जाते थे। दक्षिण भारत से थे, इसलिए भी एक खास कारण था कि गांधी का इनके प्रति विशेष स्नेह था। संविधान सभा के सदस्य थे, स्वतंत्र भारत के पहले भारतीय गवर्नर जनरल, जैसा मैं बारंबार बोलता आया हूं, 1948 से 1950, क्योंकि उस समय भारत का संविधान नहीं बना था, तो जितने राज्य थे उनके गवर्नरों के ऊपर एक गवर्नर जनरल के रूप में इन्हें स्थापित किया गया, इन्हें पदस्थ किया गया। उसके बाद वो अंतरिम सरकार में मंत्री भी बनते हैं और फिर मद्रास के मुख्यमंत्री बने। भारत रत्न से सम्मानित होने वाले भारतीय, जिन्हें भारत रत्न की उपाधि मिली। स्वतंत्र पार्टी की स्थापना इन्होंने की थी 1959 में, जैसा मैंने पूर्व में बताया, वो उसके संस्थापक थे। तत्कालीन प्रखर राजनेताओं में अगला नाम आता है ए के गोपालन का। ए के गोपालन 1904 से 1977, अर्थात जितने नेताओं के बारे में हमने अभी अध्ययन किया उसमें सबसे आखिरी के दौर तक, यानी आपातकाल की घोषणा के काल तक का समय उन्होंने देखा। और जहाँ तक ए के गोपालन की बात है, वे केरल से थे, कम्युनिस्ट पार्टी से इनका संबंध था, कम्युनिस्ट पार्टी के नेता थे, लेकिन अपने जीवन का आरंभ उन्होंने कांग्रेस से किया। जैसा कि सभी कम्युनिस्टों ने प्रारंभ में, उस समय के कम्युनिस्टों ने प्रारंभ में कांग्रेस से अपने को जोड़ा और जब कांग्रेस का रुख थोड़ा सा दूसरा दिखाई दिया तो वे अलग हुए और कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ़ इंडिया की स्थापना हुई, जो अलग घटनाक्रम है। फ़िलहाल आप ये जानें कि ये भी कांग्रेस से ही निकले हुए नेता थे। उन्नीस सौ उनचालीस में कम्युनिस्ट पार्टी में शामिल होते हैं। उन्नीस में कम्युनिस्ट पार्टी के विभाजन के बाद कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ़ इंडिया मार्क्सवादी में शामिल होते हैं। ये कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ़ इंडिया मार्क्सवादी अर्थात वह कम्युनिस्ट पार्टी का वह घटक, वह गुट जो अपनी प्रेरणा चीन से लेता था, सोवियत संघ से नहीं। और ये केरल की राजनीति में बहुत अहम स्थान रखते थे और केरल में कम्युनिस्ट पार्टी का बड़ा लंबे काल का शासन रहा। आ, पार्टी के मजबूती के लिए उन्होंने बहुत से काम किए, सांसद भी रहे और एक सांसद के रूप में आ, उन्हें बहुत ख्याति मिली। उन्नीस सौ बावन से सांसद रहते हुए लगभग अपने अंतिम वर्ष तक ये आ, अपनी लोकसभा की कॉन्स्टिट्यूएंसी को का प्रतिनिधित्व संसद में करते रहे। इस प्रकार ये अध्याय एक तरीके से यहाँ समाप्त होता है, जिसमें हमने एक ऐसे काल का अध्ययन किया जिसमें एक दल का प्रभाव था, बहुत ज़्यादा प्रभाव था, दूसरे दल पनप भी नहीं पा रहे थे समझिए, लेकिन उसके बावजूद उस एक दल ने तानाशाही व्यवस्था को अख्तियार नहीं किया, यही हमारा सौभाग्य था। और ये तत्कालीन राजनेताओं की अच्छाई भी थी कि उन्होंने कतई ऐसा प्रयास नहीं किया कि अन्य दलों को कुचल दिया जाए, उनको नगण्य कर दिया जाए। बल्कि हम उदाहरण देखते हैं कि विपक्षी दलों की संख्या यद्यपि बहुत कम और प्रभाव बहुत कम होते हुए भी उनके नेताओं को समुचित स्थान संसद में और सरकार में कांग्रेस ने लगातार दिया, जब तक संभव हुआ। उसके बाद एक दौर आता है जब सत्ता की राजनीति में प्रतिस्पर्धा बढ़ जाती है और इस बढ़ती प्रतिस्पर्धा के कारण कड़ुआहट बढ़ती है। लेकिन यह भी तय है कि विरोधी दलों का जब आना शुरू होता है और उनका प्रभुत्व प्रभाव बढ़ते जाता है तो कांग्रेस का जो प्रभुत्व है उसमें गिरावट आती है। और उन्नीस सौ सड़सठ के बाद तो गैर कांग्रेसवाद का काल चलता है, एक दौर चलता है जिसका अध्ययन हम करेंगे और हमने कुछ हद तक उसको पढ़ा भी है। विरोधी दलों के बारे में बात करने के बाद संक्षिप्त में आपको इनकी भूमिका बताना ज़रूरी होगा। क्या भूमिका रही? पहला, सिद्धांतों के बल पर कांग्रेस की नीति और व्यवहारों की कड़ी आलोचना करते रहना। और जैसा मैंने कहा, भाषण देने में, वाद विवाद करने में विरोधी दलों के नेता किसी से कम नहीं थे। तार्किक तरीके से विवाद करने में इन्हें महारत हासिल थी और यही लोकतंत्र के लिए बहुत आवश्यक भी था। दूसरी दूसरी भूमिका जो विरोधी दलों ने निभाई वो थी कि शासक दल पर अंकुश इन दलों के कारण लगा। शासन शासक दल की निरंकुशता, तानाशाही पर लगाम लगाने का बहुत महत्वपूर्ण कार्य इन दलों ने किया। कांग्रेस के भीतर भी शक्ति संतुलन को बदलने में, शक्ति संतुलन को आ, में बदलाव लाते रहने में विपक्षी दलों की भूमिका बड़ी अहम रहे, क्योंकि कांग्रेस से ही कई लोग निकलकर नए नए दल बनाते रहे। तीसरा रूप इसके भूमिका की यदि बात करें विरोधी दलों की, तो तीसरा है लोकतांत्रिक राजनीतिक विकल्प, जो एक अच्छे लोकतंत्र के लिए बहुत अहम बिंदु है, वह इन विरोधी दलों ने दिया। और इस प्रकार जो शब्द मैं बार बार बोल रहा हूं, लोकतांत्रिक व्यवस्था को जमीनी स्तर पर बढ़ाया। लोकतांत्रिक राजनीतिक विकल्प, उस समय जो शैशवावस्था में जो दल थे, आज वे सत्ता में हैं। हम जनसंघ की बात कर रहे हैं, जो जनसंघ उन्नीस सौ बावन पचास में जिसका जन्म हुआ, आज वह सत्ता में है और कई वर्षों से सत्ता में रही है, चाहे वो केंद्र में चाहे वो राज्यों में। तो इस प्रकार इनकी भूमिका को नकारा नहीं जा सकता, राजनीतिक विकल्प के रूप में इन्होंने जो काम किया। चौथी भूमिका, शुरुआती सालों में कांग्रेस और विपक्षी दलों के नेताओं के बीच में जो गहरा सम्मान था, जिसके बहुत से कारण थे, उस सम्मान के परिणाम स्वरूप एक अच्छी परंपरा लागू हुई। और उसी परंपरा का परिणाम था कि कांग्रेस इतना भारी भरकम वर्चस्व होते हुए भी तानाशाही रवैया अपनाने से दूर रही। और अंतिम है कि विपक्षी दल के कुछ नेताओं को सरकार में भी शामिल किया जाना, यानी उनकी ऐसी भूमिका भी थी कि वह सरकार में रहते हुए भी विपक्षी दल के हों। और इस प्रकार हम देख सकते हैं कि मंत्रिमंडल में बी आर अंबेडकर थे, श्यामा प्रसाद मुखर्जी थे, ये दोनों प्रखर विपक्षी नेता थे। इनका सरकार में रहना और विपक्षी विपक्षी दलों की आवाज़ को रखना, ये एक स्वयं में एक बहुत अच्छी लोकतांत्रिक व्यवस्था का शानदार उदाहरण है। चुनावी राजनीति की यदि बात करें तो भारतीय जनता पार्टी सैंतीस दशमलव तीन छह प्रतिशत वोट पाती है जनता का which is the highest vote share जो अधिकतम वोट शेयर है किसी एक पार्टी के द्वारा उन्नीस सौ नवासी के बाद। याद रखेंगे, उन्नीस सौ नवासी यानी वीपी सिंह के प्रधानमंत्री का काल, जब मंडल कमीशन लागू होता है, मंडल आयोग आता है, और अदर बैकवर्ड क्लासेस की एक कैटेगरी के लिए आरक्षण का प्रावधान आता है, जिसको लेकर पूरे देश में भूचाल मचता है। उस समय के बाद से लेकर अब तक में सबसे ज़्यादा वोट शेयर के साथ भारतीय जनता पार्टी सत्ता में आई है और 303 सीटें जीती है। इस प्रकार उसने अपनी सीटों में और बढ़ावा किया है। इसके अलावा जो यदि हम नेशनल डेमोक्रेटिक फ्रंट की बात करें या अलायंस की बात करें, एनडीए, तो तीन सौ तिरपन सीटें हैं इसके पास 545 में, एक बहुत बड़ी संख्या है। तुलना करें कांग्रेस से, वह काल, उस काल का जिसे हम वर्चस्व का काल कहते हैं, जहां उसके पास तीन सौ चौंसठ, तीन सौ सड़सठ, तीन सौ इकहत्तर सीटें थी, इस चुनाव में उसकी संख्या घटकर, सीटों की संख्या घटकर मात्र बावन हो गई। और इस प्रकार जो वर्चस्वता कांग्रेस की उस समय थी, कमोबेश वैसी वर्चस्वता पिछले गत पंद्रह वर्षों से भारतीय जनता पार्टी की है। आज कांग्रेस की यह स्थिति हो गई कि 10 प्रतिशत सीट भी उसे नहीं मिली है, जो कि आवश्यक है इस बात के लिए कि विरोधी दल का नेता उस दल से आता है जो 10 प्रतिशत सीटें जिसे लोकसभा की मिलती हैं, और विरोधी दल के नेता को लोकसभा के मंत्री का दर्जा मिलता है। दुर्भाग्य से कांग्रेस का ये हश्र हुआ है कि उसे 10 प्रतिशत सीट न मिलने के कारण विरोधी दल के नेता के पद से भी वो वंचित रह गई। कांग्रेस के नेतृत्व में जो यूपीए है, यूनाइटेड प्रोग्रेसिव अलायंस, उसे इक्यानवे सीट मिली है, बावन कांग्रेस को और शेष सीटें यूपीए को के अलायंस को, कुल सीटें इनकी इक्यानवे हो गई। उसके अलावा एक तीसरा गुट है एनडीए, फिर यूपीए और तीसरा गुट, उसे कुल अंठानवे सीट मिलती हैं। अध्याय के प्रारंभ में हमने जिन बिंदुओं को बताया था और कहा था कि इन बिंदुओं पर अध्ययन होगा, उम्मीद है वे सारे बिंदु अब आपको स्पष्ट हो गए होंगे। उदाहरण के लिए पहला बिंदु था चुनावी राजनीति के पहले दशक की बातों पर गौर।
कौन कौन सी बातें थी? दूसरा बिंदु, एक स्वतंत्र और निष्पक्ष चुनाव प्रणाली की स्थापना, जिसमें चुनाव आयोग मुख्य था। तीसरा, आज़ादी के बाद के शुरुआती सालों में कांग्रेस का दबदबा। और चौथा और अंतिम, विपक्षी दलों और उसकी नीतियों का उद्भव। ये चारों बिंदु आपके इस अध्याय की समाप्ति होते होते पूरे कर लिए गए हैं। कांग्रेस की सफलता के कारणों की यदि बात करें तो एक बहुत बड़ा कारण था उसके विभिन्न गुटों में तालमेल और सहनशीलता। अगर कोई समूह नाखुश था तो भी वो पार्टी में बना रहता था, पहली बात। दूसरी बात, पार्टी को छोड़कर विपक्षी की भूमिका से बाहर रहकर दूसरे समूह से लड़ना उसे उचित नहीं लगता था। तीसरा, कांग्रेस की गठबंधनी स्वभाव, जिसे मैं इस तरीके से कहूँगा, कांग्रेस के स्वभाव में था गठबंधन की नीति। तो उसका जो गठबंधनी स्वभाव था, उसकी जो गठबंधनी प्रवृत्ति थी, जिसमें जो भी आए वो गठबंधन में शामिल हो जाए, उसने भी कांग्रेस को आ, के वर्चस्व को बनाए रखने में अहम भूमिका निभाई। और चौथा है सुलह की नीति, समझौते के रास्ते पर चलना और आ, सर्व समावेशी होना, जो किसी भी एक गठबंधन की विशेषता होती है, उसका प्रारंभिक काल में कांग्रेस ने बखूबी पालन किया। कांग्रेस के प्रभुत्व की जो प्रकृति को जिस तरीके से हमने समझा, उसे हम कुछ इस रूप में भी देख सकते हैं। खासकर जब हम तुलना करें अन्य देशों के साथ भी तो और स्पष्ट हो जाएगा, जिसमें पहले है कांग्रेस के प्रभुत्व की स्थिति, अन्य देशों में एक पार्टी के प्रभुत्व और भारत में एक पार्टी के प्रभुत्व में अंतर क्या। तो अन्य देशों की यदि बात करते हैं तो उसमें लोकतंत्र की कीमत पर एक पार्टी का प्रभुत्व रहा, और उसमें उदाहरण है चीन, क्यूबा, सीरिया। संविधान में सिर्फ एक ही पार्टी के लिए अनुमति थी। दूसरी ओर भारत की यदि बात करें तो एक पार्टी का प्रभुत्व लोकतांत्रिक परिस्थितियों में हुआ। लोकतांत्रिक तरीके से एक पार्टी सामने आई तो उसमें कोई गलत नहीं है। और इसको हम दो बिंदुओं में देख सकते हैं, मुख्य और निष्पक्ष माहौल में एक के बाद एक चुनाव होना एक कारण था। दूसरा कारण था कांग्रेस एक सुगठित पार्टी थी, और तीसरा था आज़ादी के आंदोलन के दौरान उसकी जो ऐतिहासिक भूमिका थी। ये तीन बिंदु हुए।
जहाँ तक अन्य देशों की बात है, उसमें एक और बिंदु हम जोड़ सकते हैं, वह है म्यांमार, बेलारूस और इरोट्रिया। इन देशों का, इन देशों में जो है व्यवस्था, शासन व्यवस्था, कहने को तो लोकतांत्रिक, लेकिन सैन्य उपायों के बल पर। पाकिस्तान में भी बहुत बार ऐसा हुआ, जब तथाकथित लोकतांत्रिक व्यवस्था के नाम पर फौज के जनरल सत्ता में आते हैं, फौज के जनरल सत्ता में रहते हुए चुनाव कराते हैं, ये कतई निष्पक्ष नहीं थे।